तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि अगर आपका background verification होता है और कंपनी आपसे पैसे मांगती है तो आपको क्या करना चाहिए background verification कराने के लिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं पहली चीज़ कि नब्बे परसेंट कंपनीज आपसे पैसे नहीं लेती हैं background verification कराने के। और रही बात यहाँ पे सिर्फ दस परसेंट कंपनीज की, तो जी हाँ ये सच है, कुछ दस परसेंट कंपनीज background verification कराने के कुछ चार्जेस लेती हैं, जैसे सेवन फिफ्टी। मैंने अभी तक जो चार साल के करियर में मैंने अभी तक देखा वो सेवन फिफ्टी मैक्स चार्ज होता है किसी कंपनी के लिए background verification कराने के लिए। और जब भी आप कभी background verification के लिए पैसे दे रहे हो तो पहले आपको ऑफर लेटर रिलीज़ कर दिया जाता है ना, तो वहाँ पे अगर वो आठ सौ रुपये भी बोल रहे हैं तब भी हम उनको दे सकते हैं। अब ये नहीं है कि आपके पास ऑफर लेटर भी नहीं आया, आपके पास मेल पे रिटर्न में भी नहीं है कि हाँ आप सेलेक्टेड हो, आप कितनी सैलरी है, वो भी नहीं है, और बस उनके उनका कॉल आया कि हाँ आपका background verification पहले होगा, आपको एक हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, आप सेलेक्टेड हो। अगर कॉल पे ही सिर्फ बता दिया गया है और आप एक हज़ार रुपये वहाँ दे दे रहे हो तो वो फ्रॉड है, वहाँ पे पैसे नहीं देना है। पहली चीज़ आप चेक करो, आपको ऑफर लेटर मेल पे आना चाहिए, आपके पास मेल कम्युनिकेशन होना चाहिए कि हाँ आप सेलेक्टेड हो, आपकी इतनी सी टी सी है, इतनी सैलरी है और ये आपका ऑफर लेटर है। एंड सेकेंडली एक पॉइंट मैं आपको बताऊं, जब भी कोई कंपनी आपका ऑफर लेटर रिलीज़ करती है, अगर आप वर्किंग हो तो वो आपसे रेजिग्नेशन मेल ज़रूर मांगती है। फॉर सपोज मैं किसी ए कंपनी में वर्किंग हूँ और मेरा बी कंपनी में सिलेक्शन हो गया है, उन्होंने बता दिया कि आपका ये X Y Z C T C है, मतलब कि आपको इतनी सैलरी मिलेगी। सपोज उन्होंने बता दिया कि मुझे दस हज़ार सैलरी मिलेगी और बी कंपनी ने करंट में मेरी ये है, तो मैं क्या वो बोलेंगे मैं आपका ऑफर लेटर रिलीज़ कर रहा हूँ, आपको सैलरी भी मैं आपको टोटल सी टी सी मैं आपको मेल पे दे रहा हूँ, आप मुझे आप उसको एक्सेप्ट करके एक मुझे मेल ड्रॉप करो कि yes I am okay with that, और आपको ऑफर लेटर सारा मेल पे आएगा। तब वो बोलती है कंपनी कि ठीक है, आप अपनी करंट कंपनी का जो आप रिजिग्नेशन का मेल डाल रहे हो वो भी मुझे फॉरवर्ड करो। तो मैं ए कंपनी में वर्किंग हूँ तो मैं ए कंपनी को मेल डालूंगा कि प्लीज़ कंसीडर my resignation वगैरह वगैरह जो लिखते हैं रेजिग्नेशन टाइप करने में, और वही सेम मेल मैं फॉरवर्ड करूंगा बी कंपनी की एच आर टीम को। तो इस तरीके से होता है। उसके बाद अगर वो लोग बोले नहीं आपका एक हज़ार रुपये लगेगा, सात सौ रुपये लगेगा ना, तो यस I can pay, क्योंकि मेरा फिर प्रोसेस चलने लगा वो ना, मेरे पास सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट्स ऑन में लगी। बट आप ध्यान देना कि कंपनी इसमें भी फ्रॉड कर सकती है ना, आपको ऑफर लेटर भी दे देंगे, आपको ऑन मेल भी दे देंगे सारी चीज़ें, बट ऐसा अभी तक मैंने कहीं देखा नहीं कि आपको ऑफर लेटर ऑन मेल दे दें और डॉक्यूमेंट्स भी आ, कुछ दे दें उनकी कंपनीज की जो ऑफर लेटर वगैरह होता है, आपसे कुछ मांग लें, ऐसा होता नहीं है। लेकिन मे बी इन फ्यूचर होने लगे, क्योंकि टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ती जा रही ना वैसे वैसे फ्रॉड की चीज़ें भी बढ़ती जा रही, तो इन सब चीज़ों से बहुत अवेयर रहना पड़ता है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करके ही जाना, इस तरीके के वीडियोस इस चैनल पे आते रहते हैं। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a great moment and don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for coming here.